हेलो फ्रेंड्स कैसे हैं आप सब मैं हूँ विशुर तो आज के इस वीडियो में हम लोग जानने वाले हैं कि लैपटॉप में पैंडराइब कैसे लगाते हैं यानि कुसको यूज कैसे करते हैं तो जैसा कि आप देख रहे हैं यह है हमारी पैंडराइब ठीक है पूरा वीड पैंडराइब इसको हमें इस प्रकार यहां पर ऐसे इनसेर्ड कर देना है हमने कर दिया अब यह पैंडराइब यहां पर लग गई ठीक है तो आप देख सकते हैं कि pen drive का window open हो गया है कभी कभी ये window नहीं open होता है तो इसको कैसे open करते हैं इसको फिलाल हम यहां से minimize कर देते हैं अब इसको open किसे करते हैं इसके लिए हमको जाना होता है desktop पर this pc folder में यह देखिए यहां है this pc आपको दिख रहा है याँ desktop पर ठीक है मेरे computer में desktop पर यह this pc नाम से हो सकता है आपके desktop पर यह my computer के नाम से हो ठीक है तो इस पर double click कर दीजिए तो जो भी pen drive आप लगाएंगे वो यहीं पर show करेगी यह देखिए है USB drive हमारी ठीक है इस पर double click करेंगे और यहाँ पर desktop पर इसको save कर दीजिए तो आप देखेंगे यह replace destination कर दीजिए यह देखिए जो image यहाँ थी वो यहाँ पर save हो गई ठीक है